अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel. This is Bina MK। Hope so आप लोग ठीक होंगे और नई रेसिपी के इंतज़ार में होंगे। तो आज मैं आपसे बहुत ही क्विक, इजी और सिंपल सी nuggets की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसके लिए हमें सिंपल से कुछ इंग्रेडिएंट चाहिए जो कि घर में आलमोस्ट अवेलेबल होते हैं। तो सबसे पहले एक ब्रेड के स्लाइस को आपने लेना है और उसको मिक्सचर में डाल के उसका बिल्कुल ऐसे चूरा कर लेना, उसको बारीक पीस लेना है, बिल्कुल नरम हो जाए सारा। और उसके बाद इसके अंदर हम स्पाइसेस ऐड करेंगे मिक्सचर के अंदर ही। हाफ़ टी स्पून ब्लैक पेपर हम ऐड करेंगे इसके अंदर, हाफ़ टी स्पून ही हम इसके अंदर सॉल्ट ऐड करेंगे। थोड़ी सी इसके अंदर हम चिली सॉस ऐड करेंगे, जिसके साथ ये जूसी और क्रंची बहुत ही अच्छा सा इनका फ्लेवर आएगा। आलमोस्ट 1 टीस्पून हमने इसके अंदर ऐड की है चिली सॉस और 1 टीस्पून ही हम इसके अंदर सोया सॉस ऐड करेंगे। और अगेन मिक्सचर को बंद करके इन सब मसालों को ब्रेड स्लाइस के अंदर मिक्स कर लेंगे और वो कुछ इस तरह से उसकी लुक हो जाएगी। लास्ट सबसे हमारा मेन इंग्रेडिएंट nuggets का चिकन, वो हम इसके अंदर ऐड करेंगे। चिकन को बिल्कुल छोटा छोटा कर लिया था ताकि वो मिक्सचर में इजी से बिल्कुल उसका कीमा बन जाए। ठीक है, अब अगेन हम इसको चलाएंगे और इसको बिल्कुल बारीक पीस लेंगे। ये देखिए जी, फाइनल लुक nuggets के लिए जो हमने मिक्सचर में सारा मसाला तैयार किया है वो हो चुका है और वो इस तरह बिल्कुल इतना जो है नरम होना चाहिए कि वो उसके यहाँ ही उसका बिल्कुल जो है nuggets की शेप बन जाए। अब इस सारे को हम प्लेटर में शिफ्ट करते हैं। प्लेटर में सारे जो है इंग्रेडिएंट के साथ में बनाए मसाले को आपने निकालना है और उसको पूरी एक शेप दे लेनी है उसकी, कोई जिस तरह हम nuggets बना के इजी से उसको कट करें, स्पैचुले की मदद से उसकी शेप जो है बिल्कुल स्ट्रेट उसको चकोर या जैसे भी शेप आप देना चाहें वो एक दे लेनी है उसको सारी। मैंने जो यूज़ किया था चिकन वो आलमोस्ट 1 ब्रेस्ट पीस था, जिसके अंदर मैंने 1 ब्रेड स्लाइस लिया था। उसके हिसाब से जो जितने nuggets बनते थे मैंने उतने के हिसाब से इसकी ये टिक्की बना ली थी बड़ी सी। अब इसको हम थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रखेंगे। तकरीबन 1 घंटा मैंने इसको फ्रिज में रखा है, क्योंकि वो अगर सेट हो जाए डो तो बहुत ही अच्छे से nuggets जो है कट होंगे और वो अपनी शेप में रहेंगे। अब मैं इनको कटर की मदद से इनकी जो है साइज़ के अकॉर्डिंग जितने भी बनाने चाहें बना सकते हैं। अगर आपके पास मुख्तलिफ़ शेप्स हैं, आप बच्चों के लिए उस तरह बनाना चाहते हैं तो आप उस तरीके से भी इनको कट कर सकते हैं। ट्रायंगल में कट करें, चकोर कट करें, फ्लावर्स वाले हैं, हार्ट शेप के हैं, मेरे पास भी थे, लेकिन मैंने सिंपल चकोर इनकी टिक्कियाँ बनाई और सिंपल से इनको अलग कर लिया और एक दफ़ा उनको फिर से सेट कर लिया था।
इसी तरह आपने वन बाय वन एक उसमें से निकाल के प्लेटर में से उनको सेट करके जो है सबको अलहदा अलहदा कर लेना है और फिर हम नेक्स्ट इनकी जो है कोटिंग के लिए जो है वो सारा सामान रेडी करते हैं। फर्स्ट इसके लिए एग वॉश हमने तैयार करना है, तो वो सिंपल एक एग मैं ले रही हूँ और उसको आपने एक दफ़ा थोड़ा सा फेंट लेना है और फेंटने के बाद उसके अंदर थोड़े से स्पाइसेस ऐड करेंगे कि बिल्कुल लाइट भी ना हो, क्योंकि थोड़ा सा नमक मिर्च हो तो फिर वो अच्छे से बच्चे खा लेते हैं, बिल्कुल फीका भी नहीं कुछ बच्चे खाते। तो इसके अंदर हम बिल्कुल थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और इसके बाद इसके अंदर बिल्कुल थोड़ी सी ही हम ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च थोड़ी सी इसके अंदर ऐड करेंगे और फिर इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद ये हैं जी हमारे सारे इंग्रेडिएंट जो हमने अभी लास्ट पे कोटिंग करनी है। ये एग वॉश और ये हमारे ब्रेड क्रम्स हैं जो हमारे nuggets के ऊपर हम लगाएंगे फाइनल। वन बाय वन आपने एक एक nuggets को उठा के उसकी पहले हम जो है कोटिंग करेंगे एग के साथ। एग में उसको फुल डिप करना है ताकि उसकी चारों साइड पे जो है एग का मिक्सचर अच्छे से लग जाए, तभी उसके ऊपर ब्रेड क्रम्स जो हैं वो चिपकेंगे और उसके साथ लगेंगे। अब फिर जब आपने ब्रेड क्रम्स में गए तो उसकी भी कोटिंग उसमें प्रेस करनी है ताकि वो एग वॉश जो उसके ऊपर लगा हुआ है उसके अंदर अच्छे से ब्रेड क्रम्स जो हैं चिपक जाएं और उस सब साइड्स में जो है ब्रेड क्रम्स अच्छे से चिपक जाएं और उनकी फुल फाइनल वही लुक आए जो हम एक्चुअली में बाज़ार से nuggets हम बाय करते हैं। ये देखें, इस तरह उसकी फुल साइड्स को आपने कवर कर लेना है और सारे nuggets उस पर लगा के, सॉरी ब्रेड क्रम्स अटैच करके, तो इसका वन बाय वन इसी तरह हम जो है सारे nuggets को एग के अंदर डिप करेंगे और फिर ब्रेड क्रम्स उसको लगाएंगे और सारे nuggets हम इसी तरह रेडी कर लेंगे। इनको स्टॉक करने का तरीका ये है कि आप इनको ट्रे में ब्रेड क्रम्स लगाने के बाद फाइनल ट्रे में 2 से 3 घंटे के लिए फ्रीज़ करें। जब ये फ्रीज़ हो जाएं तो वन बाय वन इनको उठा के आप किसी भी बैग में पैक करके या शॉपर में आप इनको फ्रीज़ कर लें और फिर जब मर्ज़ी आप इनको बना के फ्राई करके खाएं। अब हम इनको फ्राई करते हैं। सबसे पहले एक पैन में आपने ऑयल को हीट कर लेना है, लो टू हाई फ्लेम पे, बहुत ज़्यादा हीट ऑयल ना हो। और उसके अंदर वन बाय वन आपने सारे nuggets रख लेने हैं और फिर उनकी एक साइड को लो टू हाई फ्लेम पे कुक करना है 3 टू 4 मिनट। फिर उसकी साइड आपने चेंज कर लेनी है और दूसरी साइड को भी लो टू हाई फ्लेम पे जो है आपने 3 टू 4 मिनट जो है कुक करना है, इतना कि आपको आइडिया हो जाए कि हमारा जो है चिकन जो है फुल कुक हो चुका है और nuggets रेडी हो चुके हैं। और अब हम उनको करेंगे प्लेटर में शिफ्ट। ख़ुद भी खाएं, बच्चों को भी खिलाएं और एंजॉय करें। बाज़ारी खाने को छोड़ें और घर में हेल्दी अपने सामने अच्छा खासा बनाएं। ये मैंने जिस भांजी के लिए बनाए थे उसी को जो है मोबाइल पकड़ा के मैंने उससे बोला था ये मुझे कट करके इसकी लुक देने। तो ये देखिए बिल्कुल बाज़ारी जैसे फुल उनकी लुक होती है सेम वही आई है। आपको अब कोई ज़रूरत नहीं है बाज़ार से nuggets ख़रीदने की, घर में बनाएं और मज़े से इंजॉय करें। होप सो आपको ये इजी सी रेसिपी पसंद आई होगी। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बच्चों को खिलाने के बाद अपना रिस्पॉन्स ज़रूर शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।